हेलो फ्रेंड्स, तो आज का न्यूज़ बहुत ही स्पेशल होने वाला है, ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा। तो केंद्र सरकार की तरफ से एक बहुत ही अच्छी खबर निकल के आई है कि अब Special train Bihar के लिए चलाई जाएगी। तो उस ट्रेन में आप सफ़र कैसे करेंगे, कैसे टिकट लेंगे, मैं सब कुछ आपको बारीकी से समझाने वाला हूँ। कौन लोग सफ़र करेंगे, कौन लोग सफ़र नहीं करेंगे, यही चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। और कैसे पता करना है कि किस राज्य से कब ट्रेन कौन सी खुलेगी, मैं सब कुछ आपको बारीकी से समझाने वाला हूँ। यहाँ पे आप हेडलाइन देख सकते हैं, रेलवे का बड़ा फैसला, झारखंड के बाद अब Bihar के लिए जयपुर से चली Special train. ये Special train जैसे जयपुर से ये चली है तो डायरेक्ट ये पटना ही रुकेगी, बीच में कहीं नहीं रुकेगी, ये नॉन स्टॉप ट्रेन होगी। तो इस ट्रेन में आपको सफ़र करने के लिए क्या करना होगा वही मैं आपको बताने वाला हूँ। इस ट्रेन में सफ़र करने के लिए आपको कोई भी पैसा पे नहीं करना है। ट्रेन में खाने पीने का सुविधा फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। तो अब रही सवाल कि अब रेलवे पहचान कैसे करेगा कि आप अभी ट्रेन में सफ़र कर सकते हैं, ठीक है। तो हर एक राज्य में एक हर एक राज्य में एक नोडल ऑफिसर बनाया गया है, ठीक है। जैसे जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान देख सकते हैं। हर एक राज्य में एक अलग अलग नोडल ऑफिसर बनाया होगा। इनके पास आप फ़ोन करिएगा, आपको अकेले जाना है या फिर आपके पास आपका फैमिली है, सबका डिटेल्स आपको देना होगा। फिर आपको एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, उसी मैसेज को दिखा के आप ट्रेन में सफ़र कर सकते हैं। जैसे एक ट्रेन के कोच में बहत्तर लोगों की सीटें होती है, तो उसमें पचास लोगों को ही बैठाया जाएगा। डिस्टेंस का एकदम पालन किया जाएगा, धक्का धुक्की एकदम नहीं करना है, ओके। और ट्रेन में चढ़ने से पहले आपकी पूरी तरह जांचाई होगी, ट्रेन से उतरिएगा उसके बाद भी आपकी पूरी तरह जांचाई होगी। सब कुछ जांच करने के बाद ही आपको सफ़र किए सफ़र करने की इजाज़त दी जाएगी, ठीक है। तो इस फॉर्म का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा कर लीजिएगा। अगर यहां से आपको कुछ नंबर समझ में नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मैं एक लिंक दूंगा, फॉर्म का लिंक, आप वहां से डाउनलोड करिएगा और यहाँ से आप नंबर निकाल के आप वहाँ पे आप अपना डिटेल्स दीजिएगा नोडल ऑफिसर को, आप अपने राज वाइज नंबर चूज कर लीजिएगा। और इसके बीच में और भी मैं आपको दो नंबर देने जा रहा हूँ, ठीक है।
बिहार सरकार ने दो और टोल फ्री नंबर जारी किया है। आप कहीं भी फंसे हुए हैं, जैसे आपके पास खाने के लिए पैसे नहीं हैं या फिर रहने की समस्या है, तो आप उस परिस्थिति में इन दो टोल फ्री नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। आपको हर संभव प्रयास किया जाएगा कि आपकी समस्या का समाधान किया जाए, ठीक है। तो आप ये दो नंबर ध्यान से लिख लीजिएगा, nine eight one eight three one two five two, okay. फिर से मैं दोहरा दे रहा हूँ, nine eight one eight three one two five two और दूसरा number nine seven seven three seven one one two six one, okay. आप इन दो नंबर को नोट कर लीजिएगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, खाने की समस्या हो या फिर कोई भी समस्या हो, आप इस टोल फ्री नंबर पे आप अपनी प्रॉब्लम बताइएगा, ठीक है। तो किस राज्य में कब ट्रेन चलेगी, कहाँ से कौन ट्रेन कब स्टार्ट होगी, इस जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे ही कुछ नया अपडेट निकल के आता है, कोई ट्रेन नया स्टार्ट होने वाली है, मैं तुरंत ही उसकी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको काम करना है, ध्यान रखिएगा कि Nodal officer ka number पे आपको सबसे पहले फ़ोन करना है और अपना वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाना है। तब आपके फ़ोन पे एक मैसेज आएगा, उस मैसेज को दिखा के ही आप सफ़र कर पाएंगे, ठीक है। उस फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बार बार मैं बोल रहा हूँ, उस फॉर्म का डिस्क्रि लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। शेयर करिएगा तो दूसरों किसी की भी मदद हो जाएगी, ओके। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जैसे ही कोई नई ट्रेन नए राज्य से स्टार्ट होती है तो मैं आपको तुरंत ही वो वीडियो बना के पोस्ट करूँगा, तो आप तक पहुँच जाएगी, ठीक है। घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, धैर्य बना के रखिएगा।